नमस्कार दोस्तो अगर आप US मार्केट में इन्वेस्ट नहीं करते तो वो आपके लिए एक बहुत बड़ी प्राब्लम है तो आप इन दोनों में से कुछ भी एड कर सकते हैं और आपको ये जानना है कि बेस्ट मुचल फंड कौन सा है अगर मैं US मार्केट में जाना चाहूं तो मैं सिर्फ बेस्ट मुचल फंड ही नहीं आपके साथ कंपेर करके दिखाऊंगा US मार्केट का बलकि गलोबल मार्केट का जो ओवरल सब मार्केट में पैसा डाल रहे है उनका भी और साथ ही इंडियन मार्केट का भी कंपैरजन आपको दिखाऊंगा ठीक है तो जिससे आपको ये समझ आ जाएगा कि हम कहां पे पीछे रह रहे थे और कहां पे हमें चीज करनी चाहिए और in the end जब वो एक बार conclusion निकल जाएगा जब मैं आपको सामने रख दूँगा US market के सारे fund और आपको पता लगेगा कि हाँ ये fund अच्छा है उसके बाद मैं आपको थोड़ा सा deep comparison भी दिखाऊंगा थाकि आपको ये समझ आ जाए कि US market इंडियन market से किस तरह से better perform करती है और आगे भी कर सकती है तो इस चीज को जानने के लिए स्क्रीन पे चलते हैं बिना किसी देख और यहां पे मैंने चार fund लिये हैं अब एक चीज का आपको ध्यान रखना है अगर आपके मन में ये है कि सर इसकी जगा हम कुछ और भी ले सकते थे इंडियन market से connect करने के लिए active fund ले सकते थे तो इतना बहुत ज्यादा लंबा चोड़ा फरक नहीं पड़ता आप हमारी वीडियो जाकर देख सकते हैं जहां प आपको काफी ज़्यादा help मिल जाएगी आप वो जाके check out कर सकते हैं और अब अगर मैं बात करूँ इनकी चारों की SBM Magnum Global ये पूरे global में डालता है पैसा ये US में और ये थोड़ा सा US flexible ठीक है अब यहां पे अगर मैं बात करूँ तो थोड़ा सा इसका AEM जरूर कम है लेकि कि बात करूँ तो सबसे कम रिटन इसने दे रखा है और अगर मैं बात करूँ तो यहां पे global market ने सबसे ज़दे रिटन दे रखा है और और long term की अगर मैं बात करूँ तो US वले fund है जो दो टोप पे हमें दिखाई दे रहे हैं समझा गया तो यानि कि US market में potential तो है ठीक है short term का फरक आ सकता है short term में short term लगा लो medium term लगा लो three to five years में अब यह आपको बहुत बड़ा नहीं लगेगा लेकिन जब 20 साल हो जाएंगे ना तो 20 साल में यही फरक लाखों में चला जाएगा आपका फरक कम से कम 20 से 30 लाख से उपर का फरक आ जाएगा ठीक है अगर हम इतने percentage और इतने percentage को compare करें तो 3-4% बहुत होता है तो इस चीज़ को आप ध्यान रखें अब मैं यह नहीं कह रहा कि आप पूरी तरह से US market में exposure ले लें आपको इंडियन मार्केट का भी exposure चाहिए आपको साथ-साथ US market का भी 20-30% कुछ exposure चाहिए ठीक है और यहाँ पे अगर मैं बा अहाँ पे ज्यादा grow करती है सर्विस सेक्टर में 20% उनका financial और technology सेक्टर 18% है इंडिया में 13% technology है और financial सबसे उपर रहता है second number पे energy है ठीक है तो यह हलका सा फरक है और सबसे ज्यादा exposure आपको Facebook का मिलेगा indirectly ठीक है और यहाँ पे यह चार कंपनिया और है Equifax, Mercedo Libre and Adobe System ठीक अगर मैं थोड़ा सा और नीचे आऊं तो इनके expense ratio की बात करूँ तो यह expense ratio हलका सा higher side पे है जबकि इधर थोड़ा सा कम है ठीक है लेकिन फिर भी जो difference हमें देखने को मिला ना return में यह worth it है अगर हम mutual fund की बात करें तो ICAC potential blue chip equity fund worth it है क्योंकि मैं बहुत बार बोलता हूँ कि ICC की expense ratio है वो काफी ज़्यादा रहते हैं तो हम ignore मारके चलते हैं लेकिन यहाँ पे यह worth it है और सबसे बड़ी बात आप SIP कर सकते हैं सिर्फ 100 रुपीज की तो आप 200-400 जितना भी डालना चाहें अपने हिसाब से मान ल 50-50 ETF की ठीक है मैं आपको एक ETF भी बताऊंगा वीडियो में आगे ठीक है तो वीडियो में बने रहो आगे आपको एक ETF बताऊंगा एक तो बता दिया मैंने यहाँ पर SBA अच्छे से फोलो कर रहा है हलका सा difference है बाकी यह काफी अच्छे से फोलो कर रहा है ठीक है और return के माम समले में सही है और अगर मैं बात करूँ Nifty 50 में return कितने generate हूं है absolute return 78% और अगर मैं बात करूँ annualized लगबग 12.20 हमने उपर 12% देखा था UTI Nifty 50 में यहाँ पे हमें 0.20 extra मिल रहा है ठीक है तो call मिला के हम जितना भी कर ले हमें 12% return मिल रहा है UTI Nifty 50 में invest करने से समझा गया इसके बाद अगर मैं बात करूँ नीचे थोड़ा सा और आके मैं SIP returns की बात करूँ तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि absolute return 45% और 15% के आसपास यह आ जाएगा आपको SIP से अगर हम SIP में डाल रहे है पैसा तो annualized return हमारे बढ़ जाते हैं और यह 15% आ जाता है ठीक है और एक चीज़ की और मैं आपको दिखाऊं अब नीचे अगर मैं आऊं मैं दो चीज़ों को compare करू यहां पर Nifty 50 को और US market के किसी भी ETF को यह मोतिलालोस वाल का है और यहां पर आप difference देख सकते हैं बहुत बड़ा है अभी जो drop आया उसकी वज़े से यह आगे straight drop आपको ऐसे देखने को मिलेगा ठीक है और यहां पर अगर मैं बात करूं absolute return की 5 years की 117 ठीक है annualized 17% अभी मैंने आपको दिखाया था वहां पर 12% यहां पर 17 है और SIP का return अगर मैं बात करूं तो यहां पर लगबक 17.21 जब की 14.something आ रहा था कहां पर Nifty 50 में तो इस चीज़ का आपको फरक देखने को साफ साफ मिलेगा ठीक है top 10 जो आपको अगर आप NASDAQ 100 में invest करते हैं तो आपको top stock कौन स मिल सकते हैं mostly जो आपको top के हैं यही मिलेंगे आपको Microsoft मिल जाएगा Apple मिल जाएगा Amazon मिल जाएगा Alphabet मिल जाएगा Alphabet ये दोनों कंपनिया अलग लग है NVIDIA Corporation Tesla Motors Facebook Pepsico Broadcom ठीक है तो यह आपको total exposure मिल जाएगा top 10 कंपनियों का ठीक है और hopefully आपको सब समझ आ गया होगा इस वीड जाने पर वीडियो है वो जाकर आप देख सकते हैं मिलते हैं अगली वीडियो पर